नमस्कार दोस्तों, childcare with ayurveda में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जो मदर अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग करा रही है, जो भी माँ अपने बच्चों को स्तनपान करा रही है, उनको ये एक चीज़ लेना बिल्कुल भी नहीं भूलना चाहिए। माँ हमेशा ध्यान रखती है अपने खाने पीने का कि ताकि बच्चे को दूध अच्छे से मिल सके, लेकिन सारे फ्रूट्स खाते हुए भी, सारी हरी पत्तेदार सब्जियाँ खाते हुए भी माँ के स्तन में दूध का निर्माण अच्छे से नहीं हो पाता है, दूध का फॉर्मेशन अच्छे से नहीं हो पाता है, जिसके कारण माँ को ऊपर से अपने बच्चे को दूध पिलाना पड़ता है। सभी मदर यही चाहती हैं कि हम अपने बच्चों को अच्छे से दूध पिला सकें और बच्चे को ऊपर से देने की ज़रूरत ना पड़े, लेकिन अक्सर देखने में आता है कि माँ का दूध बच्चे के लिए कम पड़ने लगता है और माँ ऊपर से अपना दूध देना शुरू कर देती है। तो आज मैं आपको एक ऐसी अचूक औषधि बताता हूँ कि जिनको माँ को ज़रूर खाना चाहिए, जिसको लेने से कभी भी माँ के स्तनों में दूध की कमी नहीं होती है और वो अपने बच्चे को अच्छे से छः महीने तक एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग करा सकती है। दोस्तों, आयुर्वेद में एक अचूक औषधि बताई गई है जिसका नाम है शतावरी, या जिसे हम शतावर भी कहते हैं। और यह जो शतावरी होती है यह मधुर रस, मधुर विपाक और शीत वीर्य की औषधि होती है, जो कि आचार्य चरक ने स्तन्य जनन कहा है। मतलब यह माँ के ब्रेस्ट में दूध का फॉर्मेशन करवाती है, जिससे कि बच्चे को पोषण प्राप्त होता है। तो दोस्तों, ये तो बच्चे के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है, लेकिन शतावरी इसके अलावा भृंगन का काम भी करती है। जो ब्रेस्ट फीडिंग कराने के कारण माँ के शरीर में जो कमजोरी होती है, थकान होती है, चिड़चिड़ापन होता है, माँ को कमर में दर्द होता है, पैरों में दर्द होता है, सिर में दर्द होता है और थकान थकान सा अनुभव करती है, क्योंकि मदर घर का भी काम करती है, फिर बच्चे को भी दिखा देखती है, फिर बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग कराती है, तो उतना अच्छे से अपने ऊपर ध्यान नहीं दे पाती है। इससे माँ के शरीर में भी पोषक तत्वों की कमी होने से माँ को भी कमजोरी कमजोरी फील होने लगती है। तो यदि माँ शतावरी अच्छे से रोज खाएगी तो उसको ये प्रॉब्लम नहीं होती है। तो यह शतावर बच्चे के लिए तो अच्छा होता ही है, साथ में मदर को भी फायदा देता है। अब दोस्तों, बात आती है कि इसको लेना कैसे है और कितनी मात्रा में लेना है। जो भी मदर ब्रेस्ट फीडिंग करा रही हैं वो हमेशा ध्यान रखें, दो चम्मच शतावर का चूर्ण एक गिलास दूध में मिलाकर आप रोज सुबह और शाम को दिन में दो बार पीजिए। साथ में आप चाहें तो अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा सा शुगर ऐड कर सकते हैं या गुड़ ऐड कर सकते हैं, यदि आप उसको मीठा करना चाहते हैं तो। यदि आपको दो दो चम्मच खाने में परेशानी हो रही है तो आप एक एक चम्मच ले लीजिए, लेकिन ज़रूर से ज़रूर आप लेते रहिए ताकि आगे चल के बच्चे आपके ब्रेस्ट में मिल्क की कमी ना हो। क्योंकि होता क्या है दोस्तों कि शुरुआत में तो दूध अच्छा बनता है, लेकिन जैसे जैसे समय बढ़ता जाता है, दो महीने बाद, तीन महीने बाद दूध की कमी आने लगती है।
तो उसके लिए माँ को यही करना है कि हमेशा शतावर ज़रूर खाना है। जैसे आप खाना खाते हैं, रोटी सब्जी खाते हैं, इस तरह से अपना एक नियम बना लीजिए कि सुबह और शाम को दिन में दो बार दो दो चम्मच शतावर का चूर्ण दूध में मिलाकर आपको रोज़ ज़रूर से ज़रूर पीना है। आप अपने लिए नहीं पीना है तो बच्चे के लिए ज़रूर पीजिए। आप बच्चे का सोच कर पीजिए तो उससे बच्चे को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है और आपको भी फ़ायदा होता है। और आपको लगता है कि एक गिलास दूध आप नहीं पी पा रही हैं, क्योंकि कई मदर होती हैं जो दूध नहीं पी पाती हैं, उनको उल्टी जैसा लगने लगता है, तो आप आधा गिलास दूध में ले लीजिए, लेकिन आप ज़रूर लीजिए। जय आयुर्वेद।